कब से दमारा इंतजार कर रहा है पगली जब देखो तब तुम भभूती जी के इतके बंडराती रहती हो ऐसा के चिपका दिया उनों दे अरे नल्ला है ससुर का अम धंदा कचु करता नहीं है इतना प्यार करते हैं कि तुम्हारे बिना शायद हम जी ना पाएं वो अलग बात है कि अगर भाभी जी आ जाए तो आनत कुछ और होगा हाफ अगली तो हम कह रहे थे कि आई लग देख रहे हैं श्रेश्ट भारत भाभी जी घर पर है टीवी के सबसे पसंदिदा शोज में से इक है जिस तरह लोग शो की कहानी को पसंद करते वैसे ही इसकी किरदारों को भी लोग बेहत पसंद करते अपने दिलों पर बसा रखा है उन्होंने हर किरदार की अपनी एक तगड़ी फैन फॉलोईं है और तिवारी जी उर्फ रोहिताश गोर भी उनी में से एक है लड्डू के भाईया तो चलिए शुरू करते हैं आज का खास कारेक्रम और तिवारी जी उर्फ रोहिताश गोर से पूछते हैं कि कैसा है उनका यह सफर शुरू हुआ और कैसे उन्होंने इस शफर की शुरुआत के बाद कहीं और मुड के देखा ही नहीं तो सबसे पहले सब्सक्राइब तो रोहिताश सर आपका बहुत-बहुत स्वागत है श्रेश भारत पर अगर मैं आप से आपके ही सीरियल के लेंगवज में पूछू कैसे हैं लड्डू के भाहिया और आप भावी जी घर पे हैं जो एक्सपीरियंस आप हैं शेर करना चाहेंगे हमारे साथ मैं चाहूंगी कि शेर करें आप क्योंकि आप शुरू से ही सीरियल में है और लड्डू के भाहिया और फत्तिवारी जी और मतलब आपको शायद ही कोई आपके असली नाम से जानता होगा जी बिल्कुल सही का आप ने ये सफर जो है दोवजार 14 में शुरू हुआ था इससे पहले में दापता गज नाम का सीरियल कर गाहा था लेकिन अचानक से हमारे राइटर मनोस संदोशी की के माध्यों से ये सीरियल मुझे मिला और जिस सफर को मैं तीन महीने का समझ रहा था आज वो सफर दसने साल में प्रवेश कर गया है तो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है इसी भी एक्टर के जीवन में ये सफर एक बहुत बंबा सफर होटा है और जैसा कि इंडस्ट्री का निया भी है कि जितना दिखता है तो हम कुछ जाना ही दिख लिए तब ही आपको आपके असली नाम से भी लोग नहीं जान पारे अब तिवारी जी और लड़ू के भहिया कहके बुलाते होंगे अच्छा आप जिस सुसाइटी में रहते तो उस पर आपके असली नाम से आपको जानते हैं कि तिवारी जी और लड़ों के भहिया कहें कि बुलाते आपको नहीं बिल्कुल आपने सही कहा बहुत सारे लोग तिवारी जी ही कहते है मतलब अभी नायगाओं में जस घर में रहता हूं महाँ पर इवन सोसाइटी के सारे मेंबर्स मुझे तिवारी जी कहते है यहां तक कि जब बिल्डरक से मगाद बुक करादे गया था वो भी तिवारी जी बोला था मैंने का नहीं सर कहीं हाँ कॉंटरेक्ट में तिवारी जी मतलिग दीजेगा नहीं तो कॉंटरेक्ट नूसरा बन जाएगा सर अब तक जैसे कि आपने बताया कि एक्स्पिरिंस बहुत अच्छा रा आप शिम्ला से है तो भाभी जी का जो चरेक्टर वो यूप बेस्ट भाशा है तो इसको करने में आपको मुखिल शुरुवात में आई होगी या कुछ आपने पहले इसे प्रिपेरिशन का लिया हो उसकी भाशा भी कुछ कुछ इसी तरह की थी तो मुझे कोई बहुत मुश्किलात पेश आई नहीं हाँ जब मैं लापता गंज करना तब जरूर मुझे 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 हुए थी क्योंकि अचानक से उस तरह का एक्सेंट पकड़ना उस तरह की पंचिक डालोग में लाना वो सब्सकारा प्रशा शुरी मैम यानि की भावी जे के पीछे है और कई दिल की बात कह जाते और कई नहीं भी भी लाए नहीं भी आख दे तो इसलिए हम चाहा के भी बनाए रखते हैं जी बिलकुल अचा सेट कर जैसे कि आप लोग एक एक चाहा के बनाय रखते हैं जी मुझ ये तो आख आ डो 사र लोगों का इसरे यहां बहुत आ जैसरे हुआ जो पर जुख और पई लोगों का ज्मावडा है जैसे न merry- condemned को पाध्याया साब भी है जो चाचा जी की भूमी का दिबाते हैं वो एक बहुत ही शरार्ती किस्म के करेक्टर है और हप्पु सिंदरोगा और भी बहुत सारे जितने भी करेक्टर है सकसैना है Master G. है टीका टिलू है ये भी पूरी एक जमात है तो हमारे बीच में बहुत मजाग चल रहा है बहुत सारे प्रैंक्स चलते है हमारे बीच में हम सीन्स को बहुत इंपरोईस करते हैं अपने तरीके से उसको पेश करते हैं और उसके यूमर को बरकरार रखने की कोशिश करते है खासकर उसके देसी ऐलिमेंट को क्योंकि अगर उसके देसी ऐलिमेंट को नहीं पकड़ेंगे तब तक वो आमात भी तक नहीं पहुंचेगा तो यही हमारी कोशिश रहती है तो बड़ा बहुत अच्छा महाल रहता है हसी मजाग ठटा और प्रैंक्स एक दूसरे के साथ खे अगर आप हमें वैसे देखेंगे ना तो आप को कहेंगे अरे यार यार यह बहुत सीरियस दिखते हैं इवन बभूती जी और हम भी यह तो बस इस सीरियल ने है ने है जो हमारे उपर थोड़ा सा कॉमेडी का खपा लगा दिया है लेकिन हमारी जो आफ स्क्रीन केमिस्ट्र है वह बहुत अच्छी है हम एक दूसरे के काम की एक दूसरे के आर्ट की बहुत कदर करते हैं और हम दोनों ही रंगमंच से जुड़ेवे कलाकार है मेरा तो खेर बहुत लंबा प्रोफेशनल थेटर का एक्स्पिरियंस नाहा है राश्टे नाट्य विद्याले से लेकर रा जोडित है हम वह कि grade करते हैं और तूसरे से बहुत सिरियाल धिस्कुशन भी करते हैं आपको अजी जैसके अंगouri भावी जब सीरियल में दकते हम कि वह नाज हो जाती है तो आप कुछ ना कुछिश कहके मना लेते उनको बोलते हैं कि यहाए गुमाने लगाने लिजाओ यह बड़ा बड़ा पेचीदा सवाल है बिसकली इस इस चीज से हम बहुत सारे टेलिवियन एक्टर बहुत जादा जूज रहे हैं क्योंकि हमारे वर्किंग आर्ज जो है वो इतने हैक्टिक होते है कि हम लोग हमेशा हमारी बीविया जो है असली बीविया वो हमसे नाराजी रहती है जैसे मैं आज यहां बैठा हूँ और अभी आप से बात करने के थोड़ी दिर पहले मेरी बीवी मेरी बच्चियों के साथ लंडन में ट्रेन में कहीं जा रही थी वो वहां से मेर से बात करनी थी वीडियो कॉल में मतलब आप ये देख लीजे कि वो हमारे बिना अजय को अजय को आप ये दो आप लिए लेगी आप लेगे अगला सवाल इससे से रिलेटिटेट अपने बोला कि ताइम बिल्कुल ने मिलता और डेली सोप करने वालों के खास ये मुश्किल रहती है क्यों कि 14-14 तक आप लोग काम करते उससे जादा भी करते हैं तो किता र्ट करने किता मुश्किल लगता है अब अगर पूचू में अगर मुश्किल पहले जङादा लगा करता था क्योंकि पहले वर्क इंढ उनित लिमिंटेट नहीं ती अब जो है 12 गंटे की शिप्ट है उस दुरान अई उस नहीं होता था पहले पहले शिफ्ट जो है वह वहा स्ट्रेच 50 आज शूट किया है और उसके बाद मेर को डॉक्टर ने कहा था कि सोलो नहीं तो ऊपर जाओ क्योंकि नीद कोई अल्टरनेटिम नहीं तो ऐसी ऐसी चीजे पहले हुआ करती थी लेकिना बहुत आराम हुगया है अब बारह गटे कि शोर हमारा तो कॉमेडी सीरियल हम सारा देन मस्ति करते हैं और राइन पर जोड़ते हैं अब हमारा पहले भी पैक अप हो जाता है जैसा भी मेरा एक सीम के बाद पैका पैमें घचला जाओंगा तो अभी बहुत आराम है मस्ति है अच्छा आपका इस सीरियल में कच्छे बन्यान का बिजनस है अगर असल ज अगर मेरा कच्छा बन्यान का बिजनस पर एल लाइफ भी होता है तो मैं इस तरह कादमी हूँ कि मैं हर कांको बड़ी शिदत से करता हूं तो मैं इसको भी जो है सार आखों पिठा कि आओ कच्छा बन्यान मेरे सर पे बैठो और हम जो है बिलकर इसको और आवे बढ़ाएं अच्छा बन्यान के लिए और आप उनको ताना मारते तो यह नोग जोए जब आपका तो कोई अच्छा तो यह ज़िए इस ने दिल पे ले ले लिए ऐसा तो कुछ नहीं है तो इसको बिल्कुल दे लेते बल्कि उसको और भी ज्याद उसमें तंस एड़ने की कोशिश करते है ताकि ओडियन्स को जह हो और भी आदंद आए तो दिल पर लेदे की तो बाती नहीं हो तो लिखाव आता है हम उसमें आदंद लेते हैं और इंप्रोवाइज अपने तरीके से करते हैं सर शोले मूवी जो है आज भी उस मूवी के सारे करेक्टर सब को याद है तो इसी तरह जो यह सीरियल है भावी जी घर पर है इसके जो कैरेक्टर से लोगों के जुबान पर है असली नाम तो शायद ही किसी को किसी का पता हो लेकिन सब को विभूती जी ये तिवारी जी है अंगुरी भावी गोरी मैम इस सब के जुबान पर चड़ा हुए तो कैसा लगता है आपको की कास्टिंग कितनी अच्छी की है कास्टिंग डारेक्टर ने मैं सच क्या रहा हूँ इसमें पहले जो है स्थितियां बड़ी अलग थी मेरी जगा कोई और एक्टर कर रहे थे लेकिन मनोस संतोशी जो थे वो जो राइडर है वो कहीं न कहीं मेरी फेवर में थे और इसका पाइलेट एमिसोड भी हमारे बिना शूट हो गया था लेकिन उसके बाद ये री शूट हुए हुआ उसके री कास्टिंग हुई और चीजें बदली गई गोरी में कोई और थी फिर कोई और आई अंगूरी कोई और थी तो उसकी जगा शिलपा शिंदे को लाए पहले पहले साल में तो ये सब जो है वो ताना पाना शशांक बली साथ का और मनोश संतोशी साथ का है बुना हुआ रियली कास्टिंग बहुत ही परफेक्ट है जिसकी वज़े से ये सीरियल बहुत पसंद किया जा रहा है ऐसा लगता है कि तमाम के किरदार जो है वो इनी चरित्रों के लिए बने हैं चाए बो डॉक्टर साहबी क्यूना हो मास्टर साहबी कुना हो बहुत छोटे-चोटे किरदार भी ऐसा लगता है ये चरित्रिन के लिए बने तो ये खुबसूरती जो है वो बेसिकली शेशांग बली की और राइटर मनोश संतोशी साथ कि ये तर आप पूरे दिन तो शूट करते रहते हैं लंबी-लंबी लाइन करना पड़ता है आपको लेकिन आप से एक रिक्वस्ट है कि आप अपने इस चैनल के माइदन से आप हमारे फैंस के लिए कुछ ऐसा कर दीजे और लड़ों के भाईया के स्टाइल में कुछ अगर कुछ लाइन सगर आप बोल दें अरे पगली कहां गुम हो गई कबसे तुमारा इंतजार कर रहे हैं पगली जब देखो तब तुम भभूती जी के इतकिन मंडराती रहती हो ऐसा के चिपका दिया उन्होंने अरे नल्ला है ससुर काम धंदा कच्छू करता नहीं है हमारा बस चले तो सालक गुईयां खेत में भेज़ दे अब से तुम कहीं नहीं जाओगी जहां रहना यही रहो समझी आज से तुमारा खाना फिना उटना वटना सब कमरे में होगा बार नहीं निकलोगी संगी पगली कहीं तैंक यू सो मच सर कि आपने सुनाय और फैंस तो हम जिस दौर में आये थे उस समय यह तो फिल्म थी या टीव था यह ता ही नहीं और जब हम आये थे तो टीव समय भूम पे था अगर आपको आपने देखा होगा उस समय सास बहू सीरियल्स जो थे क्या क्यूंकि सास भी काई बहू थी यह वो तौम चीज़ उस समय आ रही कि बहृत सारे अच्टनेख civ के तौश म में आ रहे थे तो टीवी ही था फिल्म फिल्मों में हर उस टान था ही नहीं उस समय तो हमें जो है उस समय काम विलना शुरू हो गया और तीवी में क्यूंकि हमें अच्छे किरदार बना शुरू हो गये तो हम प्टीवी से एक तरह स चला गया और हमें अच्छा अनुभब ही होने लगा क्योंकि ना के बल अच्छे किरदार बल्कि अच्छे पैसे भी बिलने चुरूर लेकिन आज को दौर तुड़ा बदल गया है आज अब धीरे तरी अलग माध्याप खुला है OTT जिसको बोलते हैं तो मैं ऐसा तो नहीं कि म मेरे मन में यह जरूर आता है कि क्योंकि मेरा ट्रेनिंग प्रॉसेस एक्टिंग का एक रिनौन इंस्टिटूशन से जुड़े हैं प्रोफेशनल थेटर से जुड़े हैं तो इसके अलावा भी अपने रोहिताश गौड एक्टर के किरदार में कुछ अलग अलग चीज़े तलाश की जाए तो यह तलाश जारी करने के लिए मैं प्रैतन जरूर करूँगा लेकिन यह नहीं कि मैं छोड़ दूगा ऐसा नहीं है तीवी से मुझे बहुत लगाओ है और टीवी के ही वज़े से आप मेरा इंटर्व्यू ले रहे हैं लड़ू के भाहिया को अगर अगर मतलब चल रहा है उसका एक शूट तो हो गया है वो एक क्लास फुल नाम से एक सीरीज है जो कि हमारे एजुकेशन सिस्टम के ओपर है जो हमारे छोटे-छोटे गाउं में जो स्कूल होते हैं उस तरह का जो वहां का जो तंत्र है उसके ओपर यह वेब सिरीज इसका नाम है क प्रास फुल तो इस वेब सिरीज पर हम काम कर रहे हैं जी और वी मैंने चुटी से फिल्म भी की है जिसका नाम है हामी जो कि एक 20 मिनिट की फिल्म है जैसा कि आजकल चल भी रहा है तो बट सीरियस करेक्टर्स है सारे सीरियस क्योंकि मैं अभी उस परिवेश में भी अपने कर रहे हैं अभी जैसे कि अभी आपने बोला सीरियस करेक्टर और आप उस पर अपने आपको ढालना चाहरे क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि कॉमेडी करना जादा मुश्किल होता है सीरियस रोल तो बहुत एजिली कर लेते हैं बिल्कुल आपने बिल्कुल सही पर्भाया कॉमेडी करना वाकरी बहुत मुश्किल है किसी को हसाना कोई आसान काम नहीं है बिल्कुल नहीं है लेकिन क्या होता है कि हमारी इंडस्ट्री का एक अजीब सा दस्तूर है यहां पर अगर आपके ऊपर इकमार कॉमेडी का ठपा लग गया तो फिर आपको उसी नजर से वो बहुत मुश्किल है आसाथ जी विल्कुल सर जैसे आप लोग हसाते हैं हमें और सभी लोग देखते हैं और जो पूरी दिन भर की टेंशन होती है उस सब लोग भूल जाते हैं और ऐसे सीरिल बनाने के लिए आप सभी लोग का बहुत-बहुत शुक्रिया और लड़ू के भ अंगुरी हम तुमसे बेंतहा महबत करते हैं इतना प्यार करते हैं कि तुम्हारे बिना शायद हम जी ना पाएं वो अलग बात है कि अगर भापी जी आ जाएं तो आनंद कुछ और होगा हाप अगली तो हम कह रहे थे कि I love you बहुत-बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए समय निकालके आपका बहुत-बहुत शुक्रिया तो ये थे हमारे साथ रोहिताश गौर जो की तिवारी जी हैं भावी जी घर पर हैं और साथ में ही और इसी सीरिल में और लड़ू के भाईया के नाम से भी मशूर हैं तो आपको कैसी लगी ये हमारी खास कारिकरम आप कमेंट करके जरूर बताएए बाके ऐसे ही और खबरों के लिए आप देखते रहे हैं श्रेश्ट भारत